हेलो दोस्तों, सेकंड पेपर Shiksha ke Uddeshy Gyan एवं pathycharya के दो यूनिट अब तक हम पढ़ चुके हैं और सभी महत्वपूर्ण टॉपिक्स उन यूनिट्स के जान चुके हैं। अब आपका जो तीसरा और चौथा यूनिट आता है जिसका नाम है सामयिक समसामयिक शैक्षिक चिंतन पार्ट वन, तो तीसरे यूनिट के लिए है और इसका पार्ट टू आपको चौथे यूनिट में पढ़ना होएगा। तेरह नंबर का तीसरा यूनिट, तेरह नंबर का चौथा यूनिट, तो इस तरह से एक ही टॉपिक दोनों यूनिट्स में है जो कि आपके तेरह तेरह नंबर का है, छब्बीस नंबर का टोटल मटेरियल है। इसमें सभी महत्वपूर्ण टॉपिक्स को आइए इस वीडियो में जानते हैं तीसरे यूनिट में पार्ट वन को, और अगले वीडियो में चौथे यूनिट के बारे में बात करेंगे जिसमें पार्ट टू रहेगा। यहाँ पर दोस्तों पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है अरविंद घोष का शिक्षा दर्शन के बारे में बात करते हैं। अरविंद जी ने स्वयं का शैक्षिक सिद्धांत प्रतिपादित किया जो भारतीय परिप्रेक्ष्य में बिल्कुल उपयुक्त था। अरविंद जी के अनुसार सच्ची शिक्षा केवल आध्यात्मिक बल्कि तार्किक, शारीरिक व जीवन उपयोगी होनी चाहिए। आध्यात्मिक ही नहीं बल्कि तार्किक, शारीरिक और जीवन उपयोगी भी होनी चाहिए। इसे ही अरविंद ने हमेशा जो समग्र शिक्षा के बारे में समग्र शिक्षा कहा है, पूरी ओवरऑल डेवलपमेंट। अरविंद के अनुसार अंतःकरण से उत्पन्न ज्ञान ही शिक्षा का प्रमुख ज्ञान है। उन्होंने अंतःकरण के चार स्तर बताए, चित्त, मनस, बुद्धि और ज्ञान। चार स्तर आपको ध्यान रखने हैं। इनका मानना रहा कि केवल ज्ञान की प्राप्ति ही शिक्षा नहीं है, उसका प्रसारण होना भी आवश्यक है। ये कुछ बातें यहाँ पर ध्यान रखनी है। और पारिभाषिक तौर पर अगर अरविंद जी के बारे में पूछता है तो शिक्षा मानव के मस्तिष्क और आत्मा की शक्तियों का निर्माण करती है। यह ज्ञान, चरित्र और संस्कृति का उत्कृष्ट, उत्कर्ष भी करती है, उसको उजागर भी करती है, प्रकाश भी देती है। तो इस तरह से ये पारिभाषिक तौर पर भी बातें आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं और शिक्षण विधियों के बारे में बात करते हैं। अरविंद शिक्षण की एक क्रमिक विधि के पक्ष में रहे हैं। इस विधि में विद्यार्थी को एक समय में अनेक विषयों की शिक्षा नहीं दी जा सकती है। उसे एक समय में केवल एक या फिर दो विषयों का ज्ञान देकर के फिर बाकी विषय पढ़ाए जाते थे जब ये कंप्लीट हो जाते थे। इसे क्रमिक विधि कहेंगे। मतलब क्रमिक विधि का आप इस तरह से लीजिए कि क्रम से पढ़ाए जाते थे, एक एक सब्जेक्ट करके, एक एक टॉपिक करके, तो इस तरह से क्रमिक विधि। अरविंद द्वारा क्रमिक शिक्षण विधि के प्रतिपादित निम्न सिद्धांत रहे हैं। सिद्धांतों की आप समझिए कि पहला सिद्धांत है करके सीखना, दूसरा है विद्यार्थी का सहयोग करना, विद्यार्थी की स्वतंत्रता, प्रेम व सहानुभूति का प्रदर्शन, पांचवा है विद्यार्थी की रुचियों का अध्ययन, छठा है शिक्षा का माध्यम मातृभाषा, सातवां है विद्यार्थी के निजी प्रयास व निजी अनुभवों को प्रोत्साहन देना, आठवां है विद्यार्थियों की प्रकृति के अनुसार विद्यार्थी की शक्तियों का प्रयोग करना। तो ये आपको सिद्धांत भी, प्रतिपादित सिद्धांत भी ध्यान रखना है क्रमिक शिक्षण विधि को लेकर के। अगर क्रमिक शिक्षण विधि को लेकर के प्रश्न आता है तो पहली बात तो आपको ये जाननी है कि क्रम से उसमें पढ़ाए जाते हैं। पहले एक सब्जेक्ट या फिर दो सब्जेक्ट एक साथ पढ़ाएँगे, उनको पूरा होने के बाद में बाकी सब्जेक्ट आएँगे। इस तरह से क्रम, क्रम से सारा शिक्षण इसमें चलेगा। और ये कुछ सिद्धांत आपको यहाँ पर आठ सिद्धांत भी ध्यान रखने हैं। करके सीखेंगे, विद्यार्थी का आपस में सहयोग उनमें बना रहेगा, स्वतंत्रता की भावना रहेगी, प्रेम और सहयोग आपस में बना रहेगा, सहानुभूति बनी रहेगी। तो इस तरह से ये सारे सिद्धांत हैं। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं शैक्षणिक उद्देश्य अरविंद जी के। यहाँ पर देखिए पहला बिंदु, विद्यार्थी की शारीरिक बुद्धि और उसके शरीर का पूर्ण तथा उत्तम विकास, विद्यार्थी की चित्त संबंधित क्रियाशीलता को उन्नत करके उसे अंतःकरण का विकास करना, विद्यार्थी की स्नायु, चित्त और मन की शुद्धि करके इस प्रकार विकास करना कि वह अपनी इंद्रियों का उचित विकास कर सके, सिस्टम से सारा काम हो जाए। विद्यार्थियों की अभिरुचि के अनुसार, उनकी रुचि के अनुसार उनकी स्मृति, कल्पना, चिंता और निर्णय क्षमता का विकास करके उनका मानसिक विकास करना। विद्यार्थी की प्रकृति, प्रवृत्ति और भावनाओं को शुद्ध और संतुष्ट बना करके नैतिकता का विकास कर सकें। इसके बाद में आगे देखिए, विद्यार्थी की व्यक्तिक और स्वतंत्र शक्ति को पूर्णता की ओर अग्रसर करके उसका आध्यात्मिक विकास कर सकें। विद्यार्थी को तथ्य संग्रह व निष्कर्ष निकालने का प्रशिक्षण देकर के उसकी तर्क शक्ति का विकास कर सके। तो ये कुछ बिंदु यहाँ पर आपको ध्यान रखने हैं। इसके बाद में Shri Aurobindo international centre of education की स्थापना, ये कई बार नाम आया हुआ है। Shri Aurobindo international centre of education की स्थापना अरविंद की प्रतिभाशाली शिष्या मीरा अल्फसा ने उन्नीस सौ बावन में की थी। इसकी स्थापना मीरा ने शिक्षक की निम्न विशेषता बताई। इनके शिष्या के बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है, तो उसमें देखिए पहला बिंदु है, एक अच्छा शिक्षक होने के लिए पहले एक संत, नायक अथवा अच्छा योगी होना आवश्यक है, इनका कहना है। दूसरा बिंदु, वह अनुशासित व समग्र व्यक्तित्व वाला होना चाहिए। तीसरा बिंदु है, वह अपने अहम का त्याग करके मन पर काबू कर सकने वाला होना चाहिए। चौथा बिंदु, शिक्षक स्वयं बच्चों के साथ साथ आगे बढ़ता हुआ होना चाहिए। पांचवा है, शिक्षक का सम्मान करने के लिए शिक्षक को सम्मानीय भी होना जरूरी है। तो इस तरह से ये कुछ बातें ध्यान रखनी है। रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में अब हम बात करते हैं, इनके शिक्षा दर्शन के बारे में आप बात आती है तो इसमें देखिए, टैगोर के अनुसार व्यक्ति का विकास रूढ़ियों, प्रथाओं एवं रूढ़िगत सिद्धांतों से मुक्त वातावरण में ही संभव है। उनका विचार था कि प्रत्येक व्यक्ति को पूर्ण स्वतंत्रता और आनंद का अनुभव होने देना चाहिए। टैगोर ने मनुष्य को ईश्वर की सर्वोत्तम कृति माना तथा कहा कि मनुष्य में ईश्वरीय शक्ति प्रतिबिंबित होती है। टैगोर की आस्था जीवन के शाश्वत मूल्यों यथा सत्यम शिवम सुंदरम में थी तथा वे आत्मा की अमरत्व और स्वातंत्र्य में भी विश्वास रखते थे, स्वतंत्रता में विश्वास। और टैगोर द्वारा स्वतंत्रता पर अधिक महत्व दिए जाने से तीन प्रकार की स्वतंत्रता उनके विचारों से व्याप्त होती है। पहला, मस्तिष्क की स्वतंत्रता, दूसरा हृदय की स्वतंत्रता और तीसरा है इच्छा तत्व की स्वतंत्रता। तो ये तीन आपको विचार उनके ध्यान रखने हैं, तीन प्रकार आपको ध्यान रखने हैं। इसके बाद में टैगोर के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य क्या रहे उस बारे में आइए बात करते हैं। टैगोर हाथ, हृदय और मस्तिष्क की शिक्षा द्वारा व्यक्ति का समन्वित विकास चाहते थे। उन्होंने पूर्ण स्वतंत्रता, आनंदयुक्त वातावरण और सहानुभूतिपूर्ण शिक्षा का समर्थन करके इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए किया। उनके विद्यालय में विद्यार्थियों को पूरी स्वतंत्रता के साथ में शारीरिक व्यायाम भी या व्यायाम की भी व्यवस्था रही थी। उन्होंने यह अनुभव किया कि परीक्षा के बोझ से लदी हुई शिक्षा न तो देश का उद्धार कर सकती थी और न ही उच्च मस्तिष्कों का निर्माण भी कर सकती है। इसलिए सभी मानसिक शक्तियों का विकास होना चाहिए ताकि विद्यार्थी केवल पुस्तकीय ज्ञान को रटना छोड़ करके तर्क करना सीखे, विचार विमर्श करना सीखे और कल्पना करना भी सीख ले। तो ये कुछ बिंदु उनके महत्वपूर्ण आपको ध्यान रखने हैं।
इसके बाद में वे अपने विद्यार्थियों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास भी चाहते थे। इसके लिए शिक्षकों से यह अपेक्षा रखी गई कि वे विद्यार्थियों को चीज़ों पर रचनात्मक ढंग से संदेह करना, बौद्धिक चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार करें। पाठ्यक्रम शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण प्रशस्त करता है। अतः टैगोर ने पाठ्यक्रम के विषय में अपने विचार निम्न प्रकार से व्यक्त करें। पहला विचार देखिए, पाठ्यक्रम का स्वरूप उतना ही व्यापक होना चाहिए जितना कि शिक्षा का। दूसरा विचार देखिए, पाठ्यक्रम का प्रयास संपूर्ण व्यक्तित्व विकास से होना चाहिए, संपूर्ण व्यक्ति का विकास। तीसरा यहाँ पर विचार क्या रहा कि उन्होंने ऐसे पाठ्यक्रम का समर्थन किया जो हमारे दिन प्रतिदिन के जीवन से संबंधित हो, हमारे काम आता हुआ हो, भावी जीवन उस पर उसके ऊपर टिका हुआ हो। चौथा सिद्धांत, चौथा विचार देखिए, पाठ्यक्रम को व्यवहारिक बनाने के उद्देश्य से टैगोर ने पाठ्य पुस्तिका का निर्माण किया जो सामान्य पुस्तकों से भिन्न रही। पांचवा विचार, वे विद्यालय के वातावरण को भी पाठ्यक्रम का अंग मानते हैं जिसका शिक्षा योजना में महत्वपूर्ण स्थान रहा है। तो इस तरह से ये कुछ विचार उनके ध्यान रखने हैं। और अब हम बात करते हैं शिक्षक व अनुशासन के संबंध में टैगोर के विचार क्या रहे। इसमें देखिए, बालक के संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास तभी संभव है, बालक के संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास तभी संभव है जब विद्यालय का वातावरण सहानुभूतिपूर्ण हो, अच्छा वातावरण हो। उन्होंने ऐसे अध्यापकों की आलोचना की जो अनुशासन के नाम पर बालकों को यातना देते थे। शिक्षा कोई यंत्रात्मक या निर्जीव प्रक्रिया नहीं है, बल्कि उसमें जीवन तथा गतिशीलता है। इसलिए विद्यार्थी को शिक्षा स्वयं विद्यार्थी बनकर के देनी चाहिए, जिसका आधार सहानुभूति होना चाहिए, दया दृष्टि वगैरह सारा कुछ आपको सहानुभूति में ध्यान रखना है। इसके लिए टैगोर ने कहा कि सच्चा अनुशासन तो वह है जो विद्यार्थी की आत्मा में अंकुरित होता है, वो दिल से सम्मान करे, दिल से सारी बातों को फॉलो करे तो वो है। आत्म प्रायश्चित ही सर्वोत्तम दंड विधान है। उन्होंने कहा कि मेरे विद्यालय में छात्र स्वयं अपने आप को दंडित कर लिया करते थे, मैंने कभी उन्हें दंड नहीं दिया। यहाँ टैगोर महात्मा गांधी जी के विचारों के समीप आते हैं। तो ये कुछ विचार ध्यान रखने हैं। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं और गांधी जी के बारे में बात करते हैं, गांधी जी के शिक्षा दर्शन के बारे में बात करते हैं। गांधी जी का शिक्षा दर्शन मूलतः प्रगति की पश्चिम की अवधारणा से अलग हट करके भारत के पुनर्निर्माण के स्वप्न से संचालित था। औपनिवेशिक काल, औपनिवेशिक शिक्षा की आलोचना गांधी जी की पश्चिमी सभ्यता की समग्र आलोचना का हिस्सा रही। औपनिवेशीकरण गांधी जी की दृष्टि में सत्य और अहिंसा का निषेध करता था, जिन्हें वे दो सर्वोच्च मूल्य मानते थे। गांधी जी एक ऐसे आदर्श समाज का निर्माण करना चाहते थे जो छोटे-छोटे आत्मनिर्भर समूहों में, समूहों से मिलकर के बना हो। गांधी जी के शिक्षा दर्शन का केंद्रीय विचार एक अहिंसक समाज के लिए अहिंसक स्वावलंबी व्यक्ति का निर्माण है। गांधी जी ने अपने सभी शैक्षणिक प्रयोगों में व्यक्ति की इसी आत्मनिर्भरता पर सर्वाधिक जोर दिया है। तो ये कुछ बातें गांधी जी के लिए ध्यान रखनी है। और स्वावलंबन व शारीरिक श्रम के संबंध में गांधी जी के विचार क्या रहे, आइए इस बारे में बात करते हैं। इसमें देखिए, गांधी जी ने शिक्षा को श्रमशील लोगों के जरिए से देखा। वे मानते थे कि श्रमिक परिवारों के विद्यार्थी बहुत उत्साह के साथ में कामकाज में अपने माता-पिता का हाथ बंटवाते हैं।
वे जानते थे कि काम के बिना रोटी नहीं मिल सकती। गांधी जी के अनुसार शारीरिक श्रम का तात्पर्य स्कूल के संग्रहालय के लिए वस्तुएं तथा खिलौने तैयार करना ही नहीं, जिनका वास्तव में कोई मूल्य न हो, विद्यार्थी बाजार में रखे जाने लायक वस्तुएं तैयार करें। उनका मानना था कि इस तरह से तैयार विद्यार्थी आत्मनिर्भर बनेगा, पहली बात तो अपना कोई स्किल डेवलपमेंट कर लेगा और आत्मविश्वास से भरपूर रहेगा। इस तरह से वह स्कूल और घर के बीच में निरंतरता बनाए रख सकेगा। गांधी जी ने इसे ही स्वावलंबन की शिक्षा कहा था। गांधी जी का स्वावलंबन का विचार उनके दर्शन का सार था। तो इस तरह से स्वावलंबन के बारे में और शारीरिक श्रम के संबंध में आपको ध्यान रखना है गांधी जी के विचार। इसके बाद में अब हम बात करते हैं गांधी जी के अनुसार शिक्षा का माध्यम क्या रहा, मातृभाषा के। आपको ये ध्यान रखना है, मातृभाषा रहा। उनके अनुसार मातृभाषा एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा विद्यार्थी को अपने क्षेत्र के विचारों, भावनाओं और आकांक्षाओं की बहुत बड़ी विरासत हासिल होती है। मातृभाषा को शिक्षण का माध्यम रखने के पीछे उनका यह तर्क रहा कि विद्यार्थी विद्यालय के शुरुआती वर्णों में अपनी मातृभाषा में ही अपनी बात को ज़्यादा स्पष्टता के साथ में रख सकता है और सीख सकता है। तो वो बातें मातृभाषा के अंतर्गत रखी गई। इसके बाद में बुनियादी शिक्षा को लेकर के प्रश्न आते हैं। महात्मा गांधी की शिक्षा, बुनियादी शिक्षा आपको ध्यान रखना है। बुनियादी शिक्षा या फिर बेसिक शिक्षा जो है, इससे तात्पर्य उस शिक्षा प्रणाली से है जो बालकों को पुस्तकीय और व्यवहारिक अव्यवहारिक शिक्षा से हटा करके एक मूल्योद्योग पर आधारित व्यवहारिक और सर्वांगीण विकास की शिक्षा देता है। बुनियादी शिक्षा का मतलब है एक बुनियाद, एक नींव मजबूत करना और सर्वांगीण बच्चे का विकास करना, सर्वांगीण विकास करना। तो इस तरह से आप इसका अर्थ लीजिएगा। और इसका अगर शिक्षा योजना के सिद्धांत आपको पूछे जाते हैं या बुनियादी शिक्षा का बड़ा प्रश्न आता है, निबंध, निबंधात्मक प्रश्न आता है, तो फिर सारी चीज़ें आपको लिखनी पड़ेगी, तो ध्यान से समझना है। बुनियादी शिक्षा के सिद्धांतों की अपन बात करते हैं। निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा पहला सिद्धांत, दूसरा मातृभाषा के माध्यम से शिक्षा, तीसरा है स्वावलंबी शिक्षा, चौथा है जीवन से संबंधित शिक्षा, पांचवा है हस्तकौशल या उनका जो भी उद्योग है वो एक उनकी स्किल डेवलप कर देना, एक काम उनको सिखा देना, तो हस्तकौशल पर आधारित शिक्षा। छठा है नागरिकता की शिक्षा। तो ये सारे काम कहाँ हो रहे हैं बुनियादी शिक्षा में, जो कि आपको ध्यान से याद रखने हैं। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, बुनियादी शिक्षा की पाठ्यक्रम को लेकर के बात करते हैं। पहला पाठ्यक्रम तो क्या रहेगा इसका, हस्तकौशल और उद्योग रहेगा कि कोई भी एक काम बच्चे को सिखा देंगे। दूसरा मातृभाषा को लेकर के बात रहेगी कि मातृभाषा में ही बच्चे को सिखाया जाएगा ताकि वो अच्छे से समझ सके, अच्छे से उनको धारण कर सके। तीसरा व्यवहारिक गणित उसमें रहेगी, सामाजिक विषय रहेगा, और पांचवा रहेगा सामान्य विज्ञान, और छठा रहेगा संगीत व चित्रकला, सातवां स्वास्थ्य विज्ञान और आठवां है आचरण शिक्षा। तो ये सारे टॉपिक्स इसमें रहेंगे शिक्षा के पाठ्यक्रम में, जिससे देखिए सामान्य ज्ञान विज्ञान वगैरह ये रहेंगे, गणित रहेगा तो वो कैलकुलेशन कर पाएगा, पैसे वगैरह का जोड़ हिसाब रख पाएगा, संगीत चित्रकला वगैरह रहे रखेगा तो वो सारी चीज़ें हैं, स्वास्थ्य के बारे में रखेगा तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रख पाएगा, आचरण शिक्षा रहेगी तो अपना आचरण अच्छा कर पाएगा, सुधार पाएगा। तो ये सारे काम आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, बुनियादी शिक्षा के गुणों के बारे में बात करते हैं। पहला गुण है मनोविज्ञान शिक्षा पद्धति, दूसरा है दार्शनिक आधार, तीसरा है आर्थिक समस्या का समाधान, चौथा है सामाजिक और राष्ट्रीय एकता, पांचवा है अहिंसक क्रांति की अग्रदूत। छठा है उत्पादन पर जोर, सातवां है भारतीयता की छाप, आठवां है सामाजिक शिक्षा और नौवां है चरित्र निर्माण और दसवां है सर्वांगीण विकास। तो ये शिक्षा के गुण भी आपको ध्यान रखने हैं। इसके बाद में बुनियादी शिक्षा के दोष की बात कर लेते हैं। दोष में देखिए आर्थिक पक्ष पर अत्यधिक जोर दिया गया। दूसरा देखिए राष्ट्रीय धन का अपव्यय। तीसरा निर्मित वस्तुओं की बिक्री की कठिनाई की जो बच्चे हस्तकौशल सीख रहे हैं वो सामान जो उन्होंने बना लिया है कोई भी वस्तुएं तो उनको बेचने में कठिनाइयाँ। चौथा औद्योगिक उन्नति में सामंजस्य न होना। और पांचवा है भार स्वरूप बेसिक क्राफ्ट असंतुलित पाठ्यक्रम। तो पाठ्यक्रम असंतुलित रहा, हस्तकुशल वगैरह सिखा तो दिया पर उनको बेचना कैसे है, वस्तुओं को कैसे सिस्टम से सारा काम करना है तो वो नहीं सिखाया गया, सामंजस्य नहीं रखा गया व्यापारियों से आदि से, तो वो थोड़ा सा इसके दोष रहे, ये ध्यान रखना है। और अब हम बात करते हैं भीमराव अंबेडकर के शिक्षा दर्शन के बारे में। अंबेडकर जी के अनुसार शिक्षा सभ्यता और संस्कृति की मापक रही। इससे यह पता चलता है कि विकास की दृष्टि से किसी समुदाय की क्या स्थिति है, वह किस ओर जा रहा है, लेकिन शिक्षा एक उपकरण है, न कि मनुष्य की बौद्धिकता का पैमाना। अंबेडकर शिक्षा से अधिक मनुष्य की मूल बुद्धिमत्ता को महत्वपूर्ण मान रहे हैं। और अंबेडकर जी के अनुसार हर कोई मनुष्य यह समझने के लिए वह खुद क्या चाहता है पर्याप्त रूप से बुद्धिमान होता है, मतलब खुद की पसंद का काम करना उसके लिए प्राथमिकता होनी चाहिए। इस मामले में साक्षरता की कोई मान्यता नहीं है, खुद बुद्धिमान होता है कोई भी मनुष्य। इसके बाद में अंबेडकर के अनुसार शिक्षा के उद्देश्यों का अगर प्रश्न आता है तो इसमें देखिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर शिक्षा एवं शिक्षा के महत्व को भली प्रकार से समझते थे। वे समाज में सभी को शिक्षित, विशेषकर दलित समाज को शिक्षित होने के महत्व को समझाते थे। अतः उन्होंने समाज में व्याप्त सामाजिकता, छात्र हित को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के कुछ उद्देश्य बताए जो इस प्रकार से हैं। पहला है जीविका पार्जन, जीविकोपार्जन का उद्देश्य, मतलब कि जीवन को यापन, जीवन यापन करना एक सिस्टमेटिक तरीके से। तो उसमें देखिए अंबेडकर जी का मानना रहा कि शिक्षा का प्रथम लक्ष्य विद्यार्थी को जीविकोपार्जन अर्जित करना सिखाना होगा, अपनी धन दौलत कमा करके अपना जीवन व्यवस्थित करना होगा। उनके अनुसार शिक्षा इंसान को आत्मनिर्भर बनाए, अतः विद्यार्थी की रुचि के अनुसार उसे रोजगार परक शिक्षा भी आवश्यक रूप से कराई जानी चाहिए। दूसरा है सामाजिकता का उद्देश्य। सामाजिकता के उद्देश्य में देखिए अंबेडकर जी द्वारा बालक को सामाजिक प्राणी बनाने की बात करते हैं। बालक को विद्यालय में शिक्षा के साथ सामाजिक कार्यों में भी सम्मिलित रहना चाहिए, समाज से भी जुड़े रहना चाहिए, तभी सामाजिक बुराइयों का दमन संभव होएगा। तो ये सारी बातें सामाजिकता में आ गई। इसके बाद में आचरण का उद्देश्य। आचरण के उद्देश्य में देखिए अंबेडकर जी के अनुसार विद्यार्थियों को, विद्यार्थियों के आचरण को नियमित करके उनके व्यवहार को उनके हित के लिए बदला जा सकता है। उन्होंने विद्यार्थियों में व्यक्तिगत व्यक्तित्व की उन्नति हेतु आचरण की स्थापना को महत्व दिया। तो आचरण रहेगा तो व्यक्तित्व का विकास होएगा। चौथा यहाँ पर उद्देश्य आता है संगठन का उद्देश्य। संगठन के उद्देश्य में देखिए अंबेडकर जी ने लोगों को प्रेरणा देते रहे, वे अपने बच्चों को उचित शिक्षा दें, वे लोगों शिक्षित बनो, संगठित रहो, संघर्ष करो का नारा दिया करते थे।
अंबेडकर जी का ये लोगो रहा, शिक्षित बनो, संगठित रहो, संघर्ष करो, आपको ये ध्यान रखना है। और इसके बाद में अब हम बात करते हैं भीमराव अंबेडकर जी के अनुसार शिक्षक शिक्षार्थी अनुशासन में क्या संबंध रहा। अंबेडकर जी स्वयं एक आदर्श शिक्षक रहे। वे शिक्षण व्यवसाय तथा विद्यार्थियों से प्रेम करते थे। अंबेडकर जी मानते थे कि शिक्षक को पक्षपात रहित होकर के शिक्षा देनी चाहिए, किसी से भेदभाव नहीं करना चाहिए, सबको एक समान रखे। अंबेडकर जी ऐसे शिक्षक को महान मानते थे जो विद्यार्थी को समानता और संघर्ष की शिक्षा देता है। अंबेडकर जी के अनुसार विद्यार्थी को समानता और संघर्ष की शिक्षा देता है। विद्यार्थी को निडर, दृढ़ निश्चयी होना चाहिए। शिक्षा विद्यार्थी को केंद्र बिंदु मानकर के होनी चाहिए। विद्यार्थी को गुरु के पद चिन्हों का अनुसरण करना चाहिए तथा न्याय के प्रति सजग रहना चाहिए। अंबेडकर दमन रहित अनुशासन के पक्ष में थे, जिससे अनुशासन में रह करके ही विद्यार्थी लक्ष्य प्राप्ति कर सकें। इतना आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और इसके बाद में अब हम बात करते हैं जे कृष्णमूर्ति का शिक्षा दर्शन के बारे में। कृष्णमूर्ति कहते हैं कि विद्यार्थी जितने वर्ष विद्यालय में बिताता है वह उसकी स्मृतियों में अवश्य रहते हैं, अवश्य ही रहेंगे और केवल आनंद और एक अच्छी अनुभूति देना चाहिए। वे मानते हैं कि शिक्षा केवल पुस्तकों को पढ़ना तथा तथ्यों को रटना नहीं है, बल्कि हम कैसे देखें, कैसे सुनें कि पुस्तकें क्या कह रही है और जो वह कह रही है वह सत्य है या असत्य है, यह सब सीखना भी शिक्षा का ही अंग है। शिक्षा का अर्थ इतना ही नहीं है कि वह दुनिया में आपको कोई नौकरी दिलाने में सहायक हो, बल्कि यह भी है कि इस दुनिया का सामना कैसे करना है उसकी आपको मदद कर सके। सम्यक शिक्षा वही है जो विद्यार्थियों को इस जीवन का सामना करने में मदद करे, ताकि वह जीवन को समझ सके, उसे उसे हार ना माने, उसे बोझ ना समझें, बोझ से दब ना जाएं और इस तरह से एक सिस्टमेटिक तरीके से अपना जीवन यापन करने की उनमें काबिलियत आए, तो वो शिक्षा है जे कृष्णमूर्ति के अनुसार। इसके बाद में जे कृष्णमूर्ति के अनुसार शिक्षा के उद्देश्यों की अपन बात करते हैं। इसमें देखिए, कृष्णमूर्ति के अनुसार शिक्षा का सर्वोच्च कार्य ऐसे समाकलित व्यक्ति का निर्माण करना है जो जीवन का सामना समग्रता से करने में सक्षम हो, जीवन को संपूर्णता से देखे की क्षमता को कृष्णमूर्ति ने बुद्धिमत्ता कहा है। तो बुद्धिमत्ता जब आ जाएगी तो जीवन की संपूर्णता को देखेगा। अतः शिक्षा का आधार आदर्शवाद नहीं होना चाहिए, यद्यपि उसका लक्ष्य स्वतंत्रता प्राप्त करना होना चाहिए, जहां व्यक्ति सांस्कृतिक अनुकूलन में बंधा हुआ न हो, बल्कि वह वास्तव में एक स्वतंत्र और सृजनशील व्यक्ति व्यक्ति बना रहे। कृष्णमूर्ति के अनुसार सच्चे अर्थों में शिक्षा व्यक्ति को परिपक्व व स्वतंत्र होने में, प्रेम और अच्छाई में प्रस्फुटित होने में सहायता देना है। हमारी रुचि इसी बात में होनी चाहिए, न कि बच्चे को किसी आदर्शवादी रूप में ढालने में। तो बच्चे को परिपक्व और स्वतंत्र बनाने में हमारी रुचि होनी चाहिए। कृष्णमूर्ति के अनुसार शिक्षक और अनुशासन के बारे में देखिए इन्होंने क्या कहा है। कृष्णमूर्ति के अनुसार विद्यालय को स्वयं का निर्धारित शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए शिक्षकों का आपस में जुड़ करके काम करना जरूरी है। कृष्णमूर्ति के लिए शिक्षक खुले मस्तिष्क वाला संवेदनशील होना चाहिए। कृष्णमूर्ति आंतरिक अनुशासन पर बल देते हैं। इनके अनुसार बाह्य अनुशासन मन को मूर्ख बना देता है। शिक्षक का पहला काम यह है कि पहले खुद के विचारों भावनाओं के प्रति सचेत होए, खुद के अनुकूलन व्यवहार पर इसके प्रभाव को जांचे। व्यवस्था अनुशासन का ही दूसरा नाम है। तो खुद शिक्षक एक परिपक्व, एक अच्छा नागरिक होएगा तभी बच्चे को सही ढंग से सिखा पाएगा, अनुशासनशील रहेगा। तो एक बाहरी अनुशासन अलग हो गया कि बाहरी दिखावा कर रहा है, मन से खुले मस्तिष्क वाला संवेदनशील है तो वो बच्चे को सही शिक्षा दे पाएगा। तो इस तरह से कृष्णमूर्ति जी का ये कहना है। इसके बाद में स्वामी विवेकानंद जी का शिक्षा दर्शन आएगा। विवेकानंद की शिक्षा दृष्टि उनके दार्शनिक विचारों के अनुसार रही। उनके विचारों पर सर्वाधिक प्रभाव वेदांत दर्शन का था। वे अपने वेदांती, वे अपने आप को वेदांती कहते थे। वेदांत के अनुसार ब्रह्मा ही सत्य है। उनका शिक्षा दर्शन उनके इसी जीवन दर्शन व विश्व दृष्टिकोण पर आधारित है। उनके लिए शिक्षा मनुष्य का पहले से मौजूद पूर्णता के प्राकट्य का माध्यम है। मनुष्य बाह्य जगत की वस्तुओं व घटनाओं से ज्ञान प्राप्त नहीं करता है। बाह्य जगत से और वस्तुओं से या घटनाओं से ज्ञान प्राप्त नहीं करता है। मनुष्य के पास सदैव ज्ञान होता है, ऐसा कहना है स्वामी विवेकानंद जी का। आपको बात ध्यान रखनी है। इसके बाद में यह मनुष्य के मन में निवास करता है। शिक्षा द्वारा व्यक्ति सदैव इसको खोजता है। उनके शब्दों में मनुष्य ज्ञान का प्राकट्य करता है। मनुष्य ज्ञान का प्राकट्य करता है, उसको अपने अंदर खोजता है, जो शाश्वत माध्यम से उसमें पहले से ही विद्यमान होता है। उनके लिए शिक्षा द्वारा व्यक्ति अपना मानसिक विकास करके अपने वास्तविक स्वरूप का ज्ञान अर्जित करता है। तो ये कुछ बातें यहाँ पर ध्यान रखनी है। इसके बाद में स्वामी विवेकानंद जी के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य की अपन बात करते हैं। विवेकानंद के अनुसार मानव जीवन दो पक्ष हैं, भौतिक और आध्यात्मिक। विवेकानंद के लिए शिक्षा का उद्देश्य व्यक्ति के इन दोनों शारीरिक व मानसिक पक्षों का सर्वांगीण विकास करना रहा है। उनके अनुसार शिक्षा के उद्देश्य निम्नलिखित रहे। पहला है ज्ञानार्जन का उद्देश्य, ज्ञान अर्जित करना। दूसरा चरित्र निर्माण करना, नैतिकता सीखना और आत्मिक व मानसिक विकास करना, समाज सुधार की योग्यता का विकास करना, विश्व बंधुत्व विश्व बंधुत्व की भावना का विकास करना, शारीरिक क्षमता का विकास करना। तो ये कुछ उद्देश्य आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं स्वामी विवेकानंद के अनुसार शिक्षा में। इसके बाद में अब हम बात करते हैं स्वामी विवेकानंद के अनुसार शिक्षा का स्वरूप कैसा रहा। तो स्वामी विवेकानंद के अनुसार शिक्षा का स्वरूप इस प्रकार का होना चाहिए जो व्यक्ति की आत्मिक आध्यात्मिक उन्नति के साथ साथ मानव की भौतिक प्रगति भी करे। उन्होंने कहा, हम आज चाहते हैं कि सूचना ही शिक्षा का अर्थ न होकर के बालक का मनुष्य के रूप में निर्माण करना है। तो शिक्षा का स्वरूप उनका कैसा रहा, बालक का मनुष्य के रूप में निर्माण करना। उन्होंने शिक्षा के दो स्वरूप बताए, आध्यात्मिक और व्यवहारिक। आध्यात्मिक शिक्षा ब्रह्म के स्वरूप का ज्ञान करवाती है। ऐसी शिक्षा के लिए विवेकानंद वेद, गीता, उपनिषद, पुराण, धर्मग्रंथ, दर्शन, साहित्य, कला इत्यादि के अध्ययन करना इत्यादि का अध्ययन करना आवश्यक मानते थे। उन्होंने कहा, मेरा विचार है पहले हमारे शास्त्र ग्रंथों में भरे पड़े आध्यात्मिकता के रत्नों को बाहर लाना चाहिए। विवेकानंद मातृभाषा में शिक्षा को जरूरी मानते थे, तो मातृभाषा वाला बिंदु भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है।
इसके बाद में देखिए स्वामी विवेकानंद के अनुसार शिक्षा का स्थान क्या रहा। यद्यपि विवेकानंद ज्ञान को मनुष्य के अंदर ही विद्यमान मानते थे, इसलिए उनके अनुसार वास्तव में किसी द्वारा किसी को ज्ञानी नहीं बनाया जा सकता। हम में से प्रत्येक को अपना गुरु स्वयं ही बनाना पड़ेगा, किंतु शिक्षक की भूमिका मन से विद्यमान ज्ञान को प्रकटीकरण में महत्वपूर्ण होती है। इसके लिए शिक्षक को अपने शिष्यों से घनिष्ठ आत्मीय संबंध रखने की अपेक्षा की गई है। तो ये कुछ बिंदु यहाँ पर ध्यान रखने हैं। तो यहाँ पर हमने जिन भी लोगों के बारे में बातचीत करी, जिनका भी हमने शिक्षा दर्शन पढ़ा, उनको आपको अच्छे से याद करना है। काफ़ी चीज़ें आपने देखा कि मातृभाषा जो चरित्र निर्माण करना है, एक व्यक्तित्व विकास करना, एक उनको कौशल सिखाना, तो काफ़ी चीज़ें सिमिलर है हर एक व्यक्ति के बारे में। तो वहाँ पर आपको ये बातें भी सिमिलर रख करके ध्यान रखनी है। ज़्यादा कुछ खास आपको मेहनत यहाँ पर करने की ज़रूरत है नहीं। एक बार अच्छे से इसको समझना है, नहीं समझ में आता तो दोबारा से वीडियो को देख लेना है ताकि रिविजन सारा आपका ठीक से हो जाए। और यहाँ पर जो कुछ बच गए व्यक्ति तो वो चौथे यूनिट में आपके आएंगे, जो कि समसामयिकी शैक्षिक चिंतन का पार्ट टू है। ये चौथा यूनिट भी आपके तेरह नंबर का है, तो अच्छे से आपको इसको कवर करना है ताकि दोनों यूनिट से छब्बीस नंबर आपके पक्के हो सकें। तो ये आपको बातें यहाँ पर ध्यान रखनी है। I hope आपने ठीक तरीके से सारी बातों को मेरी समझा है। कोई दिक्कत समस्या रहे तो कमेंट करके जरूर बताना। साथ में ही अगर आपको ये नोट्स की PDF चाहिए, काफ़ी स्टूडेंट PDF के लिए मैसेज कर रहे हैं, तो PDF अगर आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक दिया हुआ है, उधर से आप मेरे पास Telegram पर संपर्क करेंगे तो वहाँ पर मात्र नाम मात्र की फीस में आपको फिफ्टी नाइन रुपीज़ में सभी सब्जेक्ट की, ऑल सब्जेक्ट की नोट्स PDF आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। साथ में कुछ मॉडल पेपर्स रेडी हैं तो वो आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे, जिससे आपकी तैयारी अच्छी हो पाएगी और पेपर बैक रहने के कोई चांसेस नहीं रहेंगे, आप अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बाकी जो नोट्स वीडियो से तैयारी कर रहे हैं वो प्लेलिस्ट ऑप्शन पर विजिट करते रहें, वहाँ से आपके नोट्स जो अपडेट हो रहे हैं तो वहाँ से यूनिट बाय यूनिट आप देख करके वीडियोज़ को अपनी अच्छी तैयारी कर पाएंगे। I hope आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में दूर हो गए हैं। वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। Thank you for watching this video.